दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे मकर राशिफल नवंबर दिसंबर 2023। मकर राशि वालों, आपके शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार की स्थिति कैसी रहेंगी, आइए जानते हैं। दोस्तों राशिफल शुरू करें उससे पूर्व आपको बता दें, हमारा राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है, उसी के अनुसार इस राशिफल को देखें बस सुनें। अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों मकर राशि वालों, नवंबर और दिसंबर दो हज़ार तेईस, 2023 के आखिरी दो महीने आपके लिए कैसे रहेंगे शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार के लिए, आइए जानते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें, यह ग्रह गोचर की यानी गोचर कुंडली का कथन है, भविष्य है, आपकी लग्न कुंडली का यानी कि आपकी पर्सनल कुंडली का नहीं है। तो आपको इस चीज़ को विशेष ध्यान में रखना है कि आपकी पर्सनल कुंडली आपकी पर्सनल होती है, यानी कि आपकी व्यक्तिगत होती है। उससे जो आपके लिए बताया जाएगा वो सिर्फ आपके लिए है और जो गोचर कुंडली से बताया जाएगा वो सबके लिए है। अब सबके साथ में एक जैसा तो होता नहीं है, लेकिन चीज़ें जो अपने अनुभव से, जो गोचर कुंडली को अपने अनुभव से देख करके, क्योंकि संसार को पूरा तो हमने नहीं देखा है, लेकिन जिस तरीके से जितने व्यक्तित्व को पढ़ा है, जितना मकर राशि को जानते हैं और मकर राशि पे जो गोचर का प्रभाव है उसके आधार पर आपको बताएंगे कि आपकी लाइफ में क्या होने वाला है। सबसे पहले आपको बता दें कि गोचर कुंडली को चंद्र राशि के अनुसार ही देखें। कई लोग सन साइन के अनुसार देखते हैं तो उसके अनुसार नहीं देखना चाहिए, वो हमारे लिए तो सही नहीं है। और उसके साथ साथ अगर आप love life, married life, relationship के बारे में जानने के इच्छुक हैं तो आपको हमारा यह राशिफल नहीं देखना चाहिए। क्यों? क्योंकि हमारा दूसरा चैनल है जिस पर केवल love rashifal मिलता है, love life, married life, relationship की बात होती है। इस राशिफल में शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार की बात होगी और विवाह योग की बात होगी। तो आपके लिए किस प्रकार की स्थिति बन रही है, आइए जानते हैं। सबसे पहले स्थिति शिक्षा की विद्यार्थियों की। विद्यार्थियों के लिए श्रेष्ठ समय रहने वाला है, खास करके आपके लिए कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने के लिए बेस्ट समय है। और अगर आप किसी प्रकार से शिक्षा से संबंधित जॉब चाहते हैं, शिक्षक बनना चाहते हैं, प्रोफेसर बनना चाहते हैं, ऐसा कोई एग्ज़ाम होता है तो उसमें आपको बहुत अच्छी सफलता मिलने वाली है। दूसरी बात करेंगे स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य के लिए नवंबर बहुत बेस्ट है। दिसंबर में थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, लेकिन ऐसी कोई बड़ी दिक्कत नहीं है। हेल्थ प्रॉब्लम नॉर्मल होगी, नॉर्मल आपको सर्दी जुकाम इत्यादि हो जाए, ये मौसमी बीमारी, और इससे ज़्यादा कुछ नहीं होने वाला है। अगर आपकी कोई बड़ी बीमारी चल रही है, आपकी कोई बड़ा हेल्थ इशू आपके साथ में है, तो उससे आपको मुक्ति भी मिल जाएगी दिसंबर के लास्ट में, ये भी स्थिति है। उसके बाद में आपके शत्रु, कोर्ट कचहरी, मुकदमा, ये सब चीज़ें खत्म होने वाली हैं नवंबर के महीने में। इससे आपको बहुत बड़ी राहत मिलने वाली है। लेकिन दिसंबर के महीने में आपको विशेष सावधानी रखनी है, खास करके लास्ट दिसंबर में जा कर के आपको किसी से विवाद नहीं करना है, इस चीज़ से आपको बचना है। आपको नवंबर दिसंबर दोनों महीने में एक चीज़ से विशेष बचना है, किसी को कर्ज नहीं देना है। कर्ज दिया तो दिक्कत है। उसके साथ साथ स्थितियां यहाँ पर ये बन रही हैं कि आप बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि बहुत ज़्यादा आपकी लाइफ में षड्यंत्र होने वाले हैं, आपके ऑफिस में बहुत सारी चीज़ें ऐसी पॉलिटिक्स होने वाली है जिससे आप परेशान होने वाले हैं। लेकिन इस चीज़ से बचने के लिए आपको इन चीज़ों को इग्नोर करना पड़ेगा। आपके गुप्त शत्रु बढ़ सकते हैं, इत्यादि स्थिति हो सकती है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर आपके व्यापार की, आपके बिजनेस की। तो आपका बिजनेस व्यापार नवंबर में थोड़ा डाउन हो सकता हो सकता है, लेकिन दिसंबर में आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी स्थितियाँ रहने वाली हैं। बिजनेस व्यापार में आपको बड़ा ही लाभ होगा, खास करके शेयर मार्केट, स्टॉक मार्केट और फाइनेंस से संबंधित जॉब में आपका प्रमोशन, फाइनेंस से संबंधित आपको लाभ और फाइनेंशियल स्थिति आपकी अच्छी बन जाए वो भी स्थिति बनेगी। आपके करियर की ग्रोथ देखी जा सकती है। ब्यूटी पार्लर से संबंधित काम, ब्यूटी प्रोडक्ट से संबंधित काम, लग्जरी प्रोडक्ट से संबंधित काम, इंटरटेनमेंट से संबंधित काम आपका बहुत अच्छा चलने वाला है। विदेश से संबंधित काम में भी आपको बहुत लाभ होने वाला है। दिसंबर में आप अपने सपनों का घर खरीद सकते हैं। मकान बनाने का या मकान खरीदने का योग बन रहा है। अगर आपका प्रॉपर्टी से संबंधित काम है तो आपको बड़ा विशेष धन लाभ होने वाला है। आपको राजनीति में अगर दिलचस्पी है, राजनीति में आप कार्यरत हैं या राजनीतिज्ञ हैं, राजनेता हैं, तो वहाँ पर आपको सावधानी रखनी है, कंट्रोवर्सी का सामना करना पड़ सकता है। अगर कोई बड़े अधिकारी हैं या बहुत राजनेता हैं और बहुत ही फेमस पर्सनालिटी हैं तो आपको किसी कंट्रोवर्सी का भी सामना करना पड़ सकता है। इस चीज़ से आपको थोड़ा बच के रहना होगा। उसके साथ साथ अगर आपका व्यापार डायमंड से, ज्वेलरी से संबंधित है तो आपको सबसे ज़्यादा, या गोल्ड से संबंधित है तो आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाला है। उसके बाद में स्थितियां यहाँ पर जो लोग ट्रैवल इत्यादि करते हैं, ट्रैवल ट्रैवल ब्लॉग बनाते हैं या ट्रैवल एजेंसी चलाते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा स्थितियाँ धन लाभ की हैं। वाहन चलाते हैं, वाहन क्रय विक्रय का काम करते हैं, ड्राइविंग का जॉब करते हैं, उनके लिए बहुत अच्छी और धन लाभ की स्थितियाँ बनने वाली हैं। बचना किस चीज़ से है, बुराई क्या है? बुराई यहाँ पर यह है कि आपको हो सकता है कि आपकी फैमिली में, आपकी रिश्तेदारी में, आपकी थोड़ी या आपके दोस्तों के साथ में थोड़ी खटपट हो, संबंध खराब हो, वो हो सकता है।
रिश्ते खराब हो सकते हैं लेकिन आर्थिक स्थिति बहुत बेहतर होगी। रिश्तों से मेरा मतलब है आपके परिवार में, आपके रिश्तेदार में, यहाँ पर स्थितियाँ आपकी खराब हो सकती हैं। और बाकी अधिक जानकारी के लिए आप love rashifal देख सकते हैं कि आपके रिलेशनशिप में क्या कुछ होने वाला है। लेकिन शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार बेस्ट है, बहुत बेस्ट है। दिसंबर में खास करके आप मालामाल बनने जा रहे हैं, बहुत ही धन लाभ की स्थितियां आपके लिए बनने वाली हैं। उसके साथ साथ आपको यहाँ पर अगर कोई नया व्यापार करना है और ख़ास करके ब्यूटी पार्लर से संबंधित आपका काम आपको करना है, कपड़ों से संबंधित व्यापार है या काम करना चाहते हैं, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी स्थितियां हैं, धन लाभ के योग बन रहे हैं और आप नया कार्य करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अगर आप संगीत से संबंधित कार्य करते हैं, संगीत सिखाते हैं, संगीत आपका प्रोफेशन है, सिंगर है, तो आपको बहुत सारे ऑफर मिलने वाले हैं, बहुत अच्छे अच्छे आपके सॉन्ग हिट होने वाले हैं, यानी स्थितियां बहुत अच्छी रहेंगी। खास करके उन लोगों के लिए संगीत जो लोग रैप इत्यादि है, जो नया म्यूजिक आया है, आप वो सब करते हैं तो निश्चित रूप से आपके लिए बहुत ही अच्छा समय रहने वाला है। अगर कोई लव सॉन्ग, अगर आप सिंगर हैं और आप लव सॉन्ग अगर गाते हैं तो उसमें आपको ज़्यादा संभावना है कि एक बड़ी सफलता मिल सकती है। तो इत्यादि स्थिति रहने वाली है। अगर आप विदेश से संबंधित कार्य करते हैं तो वहाँ पर आपको विशेष धन लाभ होगा। अगर विदेश से संबंधित कार्यों में रुकावट आ रही है तो वो रुकावट आपकी दिसंबर में लास्ट 24 दिसंबर के आसपास खत्म हो जाएगी। वीज़ा पासपोर्ट से संबंधित कार्य डिले हो रहा है तो आपका वो भी पूरा हो जाएगा। तो किसी भी प्रकार से कोई दिक्कत नहीं है, चीज़ें बहुत ठीक हैं, तो आपके लिए बहुत ठीक है। लेकिन रिलेशनशिप ख़राब है तो उसके लिए आप love rashifal देख लीजिए। विवाह योग की स्थितियाँ इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं हैं, तो इसलिए विवाह योग की स्थिति की बात ना ही करें तो बेहतर है। दोस्तों, अगर आपको यह love rashifal, यह राशिफल पसंद आए, इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।